नमस्कार, मैं हूं सुप्रिया सिंह और आप देख रहे हैं द भारत खबर। Corona की दूसरी लहर से अभी राहत मिलनी शुरू ही हुई है कि लोगों ने फिर से लापरवाही बरतना शुरू कर दिया है। Delhi के सरोजनी नगर बाजार में हजारों की संख्या में लोग वीकेंड पर शॉपिंग करने पहुंच गए। वहां पर कुछ लोगों ने मास्क लगाया हुआ था तो कुछ बिना मास्क के ही घूमते हुए नजर आए। आपको बता दें कि Delhi में कई बाजारों को कोविड के नियमों का उल्लंघन करने की वजह से बंद कर दिया गया है। ये नज़ारा है Delhi के सरोजिनी नगर मार्केट का, जहां हजारों की संख्या में लोग शॉपिंग करने पहुंच गए हैं। Corona के मामले में थोड़ी सुस्ती क्या आई है, लोगों को लग रहा है जैसे Corona चला ही गया है। राजधानी में पिछले कुछ दिनों से पॉजिटिव केसों की संख्या लगातार 100 से कम आ रही है। ऐसे में Delhi सरकार ने राजधानी को अनलॉक करना शुरू कर दिया है। देश अभी भी Corona की दूसरी लहर की मार से उबरा भी नहीं है और लोगों ने लापरवाही बरतना शुरू कर दिया है। सोशल मीडिया पर कुछ दिनों से हिमाचल प्रदेश की कुछ तस्वीरें वायरल हो रही हैं। इन तस्वीरों में बड़ी तादाद में टूरिस्ट बिना मास्क के नजर आ रहे हैं। सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाती ये तस्वीरें सवाल उठाती हैं कि क्या ये वर्ग वो वक्त भूल गया जब देश के हॉस्पिटल्स में बेड नहीं मिल रहे थे, ऑक्सीजन की कमी की वजह से लोगों की जान जा रही थी। सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या ये लापरवाही Corona की तीसरी लहर को आमंत्रित कर रहा है और इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। आप देख रहे हैं द भारत खबर। हमारी बाकी खबरों को देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। नमस्कार।